बसिया प्रखंड में तीन दिनों से बारिश हो रही है। बारिश ने यहां भारी तबाही मचाई है। कई घर ध्वस्त हो गए, कई घर क्षतिग्रस्त हो गए। वहीं बसिया व सिसई रूट स्थित पोकला नदी में डायवर्सन बह गया है, जिससे लोगों को आवागमन में परेशानी हो रही है। वहीं बसिया प्रखंड से गुजरने वाली नेशनल हाईवे सड़क पर स्थित दक्षिणी कोयल नदी का पुल खतरे के निशान तक पहुंच गया है, क्योंकि नदी का पानी पुल को छूने लगा है। अगर और बारिश हुई तो पानी पुल के ऊपर से बहने लगेगी और झारखंड के कई इलाकों का संपर्क उड़ीसा राज्य से कट जाएगा। इधर कोयल नदी का जल स्तर इतना बढ़ गया है कि लोगों के लिए यह मनोरंजन का केंद्र बन गया है। लोग वीडियो बना रहे हैं, फोटो खिंचा रहे हैं, कोई सेल्फी ले रहा है। वहीं दूसरी तरफ बसिया प्रखंड स्थित बाघमुंडा जलप्रपात की सुंदरता भी बढ़ गई है। यहाँ तीन दिशाओं से नदी की गिरती जलधारा लोगों को आकर्षित कर रही है। लोग दूरी बनाकर इस मनोरम दृश्य को देखने के लिए बाघमुंडा पहुंच रहे हैं। वहीं प्रशासन ने लोगों से अपील किया है कि जिस प्रकार कोयल नदी की तेज धारा बह रही है, लोग नदी से दूर रहें, क्योंकि यह कभी भी किसी को खींच सकता है। इधर दूसरी तरफ बसिया प्रशासन ने कोयल नदी स्थित पुल के समीप पुलिस बल की तैनाती कर दी है, ताकि नदी का जलस्तर पर निगरानी रखी जा सके। अगर नदी का पानी पुल के ऊपर से बहे तो तुरंत यहां से आवागमन बंद किया जा सकता है।
प्रभात खबर डॉट कॉम, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।